नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। पितृपक्ष में भूल कर भी ये दो सब्जियां घर में नहीं बनाना। दोस्तों, पितृपक्ष को श्राद्ध पक्ष के रूप में जाना जाता है। पितृपक्ष भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तिथि से शुरू होकर अश्विनी मास के अमावस्या पर 16 दिनों के बाद समाप्त होता है। आपको बता दें कि पितृ हमारे पूर्वज होते हैं जिनकी मृत्यु हो चुकी है, परंतु जिन्हें मुक्ति नहीं मिली है और उनकी आत्मा भटकती रहती है। जो लोग पितृपक्ष में पितरों का श्राद्ध नहीं करते, उनकी संतान की कुंडली में पितृ दोष लगता है। दोस्तों, पितृपक्ष में अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं। पितृपक्ष के दौरान लोग अपने पूर्वजों का तर्पण कराते हैं और उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करते हैं। ऐसी मान्यता है कि जो लोग पितृपक्ष में पूर्वजों का तर्पण नहीं कराते उन्हें पितृदोष लगता है। इससे मुक्ति पाने का सबसे आसान उपाय पितरों का श्राद्ध कराना। श्राद्ध करने के बाद ही पितृदोष से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में पितृदोष सबसे बड़ा दोष माना गया है। पितृदोष से पीड़ित व्यक्ति का जीवन बहुत ही कष्टों से भरा होता है। जिनकी कुंडली में पितृदोष होता है उसे हमेशा धन की कमी, संतान से संबंधित बाधा एवं विवाह या वैवाहिक जीवन में परेशानी बनी रहती है और मानसिक अस्थिरता बनी रहती है। दोस्तों, आइए अब जान लेते हैं कि पितृपक्ष में वो कौन सी दो सब्जियां हैं जो घर में नहीं बनाना चाहिए, यानी कि आपको ब्राह्मण को नहीं परोसना चाहिए। आप इस दिन भूलकर भी ये दो सब्जियां ना बनाएं। दोस्तों, वो कौन सी दो सब्जियां हैं जो पितृपक्ष में ब्राह्मण को भोजन कराते समय नहीं बनाई जाती? एक तो कुम्हड़ा, दूसरा पत्ता गोभी, जो बंद गोभी जिसे कहते हैं, वो बंद गोभी पत्ता वाली यानी कि दो सब्जी को नहीं परोसना चाहिए। पितृपक्ष में अगर ब्राह्मण भोजन करता है तो उसमें नहीं बनाई जाती। एक कुम्हड़ा जो जिससे पेठा बनता है, ये भी श्राद्ध पक्ष में नहीं खिलाया जाता, यानी कि इसकी सब्जी बिल्कुल भी ना बनाएं और इसकी सब्जी बनाकर किसी भी ब्राह्मण को ना खिलाएं, क्योंकि श्राद्ध पक्ष में ब्राह्मण को भोजन खिलाने का विशेष विधान होता है। इससे पितृ देव काफी प्रसन्न होते हैं। तो एक तो कुम्हड़ा, आपको ये जो सब्जी होती है कुम्हड़े की, ये बिल्कुल भी भूल कर ना बनाएं। श्राद्ध पक्ष में इनको भोजन में नहीं दिया जाता। ब्राह्मण के भोजन में, भोजन के भोजन में यानी कि श्राद्ध पक्ष में सबसे ज़्यादा जरूरी है दूध की खीर, दूसरा तुरई का सब्जी खिलाएं, तीसरा उड़द की दाल का भोजन, या तो दही बड़ा बना लो या इमरती बना लो या फिर बड़ा बना लो या पकौड़ा बना लो। ये भोजन जरूरी है पितृपक्ष में। तीन चीज, दूध का भोजन आहूतों के हिस्से में चला जाता है, गिलकी और तुरई का भोजन पितरों के हिस्से में चला जाता है और उड़द की दाल का भोजन प्रेतों के हिस्से में चला जाता है।
इन तीन भाग का भोजन ब्राह्मण जब श्राद्ध पक्ष का भोजन करे तो उसमें बनाना चाहिए, लेकिन पितृपक्ष में, श्राद्ध पक्ष में भूल कर भी ये दो सब्जियां घर में ना बनाएं और ना ही परोसें। एक तो कुम्हड़ा की सब्जी और दूसरी सब्जी बंद गोभी यानी कि पत्ता वाली जो गोभी होती है, इसकी भी सब्जी भूलकर आप पितृपक्ष में ना परोसें, यानी कि इसे आप सब्जी बनाकर ना खिलाएं ब्राह्मण को। तो ध्यान रखिए दोस्तों, एक कुम्हड़ा और दूसरी पत्ता वाली गोभी भूल कर भी ना बनाएं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय शनिदेव।